सुमबाज की शाम मुरेना के हजारों लोगों के लिए भारी थी अठार गाउ के एक लाल की शहादत पर हजारों आखे नम थी गाउ के इस बहुत जवान को अंतिम विदाई दी गई सुमबाज शाम 6 बजे जैसे ही शहीद महींदर सिंग सिकरवार की पार्तिवधे को गाउं में लाया गया अंतिम संसकार में शामिल हूने शेत्र की जनता हसारों की संख्या में वहाँ पौच गई जवान के पार्तिवधे का अंतिम संसकार के लिए ले जाया गया तब लोगू ने तिरंगे में लिप्टे शहीद बेटे के पार्तिवदे पर फूल बरसाए, सबी के आखे नम दिखी शहीद हवलदार महींदर सिंग सिकरवार को सैनिक सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी गई बेटे मनीश ने जवान को मुखगनी दी सीना ब्रिगेडियर ने कहा कि हमारी भारती सीना ने एक पहाद्दूर सैनिक को खोया है इस दुर्भाग के प्मून दुरगटना में वीरगती प्राप्त हुई है हम भगवान से प्रातना करते हैं कि इनकी आत्मा को शांती दे परिवार जनों को हिम्मत और होसला दे जिससे वो इस हानी को सह सके शनिवार शाम चैपजी सीना का ट्रक लद्दाक के ले में दुरगटना ग्रस्त हो गया था इस ट्रक में आर्मी के नौ जवानों की मौत हो गई थी इनमें हवलदार महींदर सिंग सिकरवार उम्र 42 साल मौरेना के अतार गाओं के रहनी वाले थे वे आर्मी की आर्टलरी रेजिमेंट में लद्ताक में पदस्त थे शनिवार को चालक महींदर सिंग सिकरवार अपनी तो ही दस्ते में शामिल जवान को लेकर लेक से अग्रीम पोस्ट की और जा रहे थे इस पीच वाहन का संतुलन बिगड़ने से वाहन कई सौ फीट गहरी खाई में जागिरा जिसमें नौ जवानों सहित महींदर सिंग सिकरवार भी शहीद हो गए अटार गाओ के रहने वाले महींदर सिंग सिकरवार के दो बच्चे मनीश उम्र 18 साल और बीटी प्रिया उम्र 17 साल है वे अपनी मा के साथ सबल गड़ में रहते थे बताया जाता है कि दस दिन बाद महींदर तेड़ महीने की चुट्टी पर आने वाले थे इसके साथ ही जन्वरी में उनका रिटायर्मेंट भी था चार माँ पहले ही महींदर के पिता का कैंसर से निधन हुआ था उनकी माँ का भी पूर्वस ही निधन हो चुका था चोटा भाई विजेंदर सिंग भी सीना से रिटायर होकर जेल पुलिस दमू में पदस्त है वो राव हमारा बतीजा था उपज़ेस के लिए सहीद हुआ है अब अचार पास बच्चे और भी पहुझन है जेज के लिए हई रवबच्चों जेज निदा झाओ भाई बच्चों को भाईर हो एँ एँ पॉर्वबच्च के लिएया इँ निदेवोगेगे लिए अबार्वान को शांति मिले परवान के परिवार में सभी लोगयों जो जो इनके परिवार में लोग हैं सब को हिमत और होसला अभे ताकि वो यह जो लॉस हुआ है इसको वो हिम्मत से इसका सामना कर सके हैं हम उमीद करते हैं कि परिभार वाले सब यह होसला पाएं और आत्मा की शांति के लिए भी हम पाता करते हैं